विपक्षि कह रहा है कि युवाहों के लिए दस सालों में कोई कामी नहीं हुआ है। युवा तो राउल गांदी अपने आपको भी कहते हैं उनको भी रोजगार नहीं मिला। तो अलग अलग यह आदमी पर इपेल्ट है। मोदी आयके देगा तुम्हें रोजगारा करता हूं कि जब तक हुए जी है मोदी जी ही सरकार बने रहें विपक्ष में कोई कोई भी होगा ना इन में से हर काम को अच्छा हो या बुरा हो वो गलत है तो यह क्या मोदी परिवार है टुटर आइडी पर लिखा हुआ है परिवार की आइडी को लिखी हुई है कि जो युवा पीडी है वो चाहते है देश में अच्छा हो देश के अंदर अच्छा विकास हो अच्छी पढ़ाई हो अच्छा हो अच्छा विकास हो युवा तो ये विपक्षी के लिए इन 10 सालों में कोई कामी नहीं हुआ है युवा तो राउल गांदी अपने आपको भी कहते है, उनको भी रोजगार नी मिला, 52-53 साल का युवा है वो, युवा वो उस समय भी थे जब मनमोहन सिंग को प्रदान मंतरी बनाया था, राजीव गांदी की मिर्थु के बाद, तो राउल गांदी को क्यों नी बनाया, उस अब 32-53 साल का था, था विए लगभग राजीव गांदी की मिर्थी को, तो आज तो विर में 52-52 साल का है, यहना, तो लगभग भग बतनाया, लेकिन मुद्दा तो रोजगार का है, ना, रोजगार ना, रोजगार गभभ उताईए, क्योंकि इन की अपने रोजगार से लेकिन वह आत्म निर्फर भी बना रहे हैं, इस्टाटाप इंडिया का भी चालू करा है, ठीके ना? वो लोग नी देखते हैं, सबको सरकारी नोख्री चाहिए, सबको सरकारी चाहिए, कोई कैपिबल है, नहीं है, किसी में स्किल है, नहीं है, मैं अगर दश्वी पास हूँ, सबको सरकारी चाहिए, अभी मोधी जी ने अगनी वी रियोडना निकाली, लोग कहते हैं, यह पूरा विरोध किया था, विपक्ष का कम अपोस करना है, विपक्ष में कोई भी होगा ना, इन में से, हर काम को अच्छा हो या बुरा हो, वो गलत है, विपक्ष का आलिया हो र उसमें कहते हैं कि 75% लोगों को, अगर नुने 100 बंदे ली हैं, तो 75 को वापस करेंगे 4 साल बाद, और एक बंदे को रखेंगे, ठीक है, बना 25 प्रेसेंट रहेंगे, और जिनको वापस करेंगे, उनको एक पटिकुलर कुछ अमांट दिया जाएगा, उसे आदमी 4 साल अपना वेपार भी कर सकता है, और अगर उसमें वह आदमी छोड़ी है, तो CISF, CRP, इनमें भी इनके रास्ते खुले हैं, लोगों को यह दिमाग में नहीं हैं, तो इनके बाद से बिलकुल सहमत नहीं है, बिलकुल सहमत नहीं है, इसलिए कि जो रोजगार की बात होती है, जो सरकार के जितने हित में हैं, वो उतना तो करी रहे हैं, अभी थोरण आए कि पूरा पबली को मतलब अपने एति के लिए, मतलब पबली को खुश करने के लिए, अगर जो सीच के बज़ए अगर और भी एति कर दें, तो यह तो सरकार की हित में नहीं है, तो सरकार अपना जो काम हो यह वो कर रही है अब आत रहे में जीन्दगी में कोई परफिक्ट नहीं बना नेंता हो यह Cavnish हो मतलब जो अपनी समस्या से जूज रही है मतलब जूज तरह हैं एपना आदմी अपनी पदट आपको क्या समस्या है? जो देश का प्रदानल तर नियुक्त होता ना वह उपी से होता और यूपी की जनता जहां मैंड कर लेती है ना एक वार यूपी जिसने यूपी को समाल लिया चाहओ वह विपच्छो चाहओ भाजपा हो जिसने यूपी को समाल लिया तो यूपान देश का प्रदान मंत्री बन गया और यूपी को समालना क्या है यूपी को समालना एक बहुत वड़ी खीर है क्या खीर है कि यूपी के अंदर बहुत मैंटिट लोग नेता है जो बिपक्ष वाले ऐसे हैं जो दही को साली को मठा बन अब एक बताओ स्वामी प्रसाद मौरिया से मेरे मुह से बाप गलत निकले हैं अगर रामाड नहीं है तो खासा बंजा इसलाम धर्म वो कल ले इसलाम धर्म तो रामाड आएगी नहीं हिंदू धर्म में जनम लियात अच्छा वो कोई भी वक्ति हो उसके रामाड या काना जी यूपी के अंदर तीन या चार से डाएंगी विवक्ष की जा जाद तीन लाग पूरा इंडिया गठ बंदा में तो कोई दावेदान नहीं उसमें उन्हें ये तो पता नहीं गोड़ी पर गोड़ा को गोड़ी पर दूला कॉन बैढ़ेगा तो दूले की पता ना है तो किस बना देना चाहिए और इनको बना देना चाहिए और इनको बना नहीं चाहिए नहीं कैसे देख रहें क्या कुछ लग रहा है कि रीपीट होनी चाहिए वह जनता के साथ करें कि रीपीट हो ना चाहिए कि जिस जनता ने अपने को बदलते हुए देखा है, जिस जनता ने बदलते हुए भारत की को देखा है, जिस जनता ने बदलते हुए छबी को देखा है, आप उसको अगर कहेंगी रिपीट होना है, तो ये खुद से धोका है, ये पत्रकारिता से धोका है, तो जनता तो रिप करा नहीं लड़ीपगर तो सब्कों पता है हर एक को पता है तो तो कॉंग्रेस वाले अमेटी और राइबरेली नहीं लड़ पारें, जो एक परिवार लड़ता आता है जहां से, वो दोनों सीट परिवारिक सीट वो नहीं लड़ रहें, वो प्रधान मंतरी का सपना देख रहें, अखिले से आदब जी नहीं तो पहले हाथ पीछे घीच लि जाएगी, क्योंकि हम दो सीटों से 300 प्लस सीट पे पहुंचे हैं, इस बार हम विकास और काम के बलबुते, जनते के प्यार के बलबुते हम 400 प्लस सीट पर जाएगे, नरण मोदी जी की सरकार जाएगी, तीसरी टर्म बनेगी, क्योंकि भारती जनता पाटी की सरकार में, य जोजना है गरीबों तक गाउं तक निचले तपके अब्यक्ति तक पहुंचती है यह जनता की सरकार इसको कहेंगे हम इसलिए इतने भरोसे के साथ हम कह रहे हैं भारती जनता पार्टी की सरकार 400 प्लस सीट से बनेगी हम तो किसी राजनितिक पार्टी से नहीं हम तो एक कौमन वोटर हैं और पहले जब हम पढ़ाई करते थे तो साथ कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी और आज बीजेपी की सरकार है तो उसमें हमें काफी कुछ सुविधाय में मोदी जी की और से तो जाहिर सी बात है कि हम तो मो करता हूं कि सरकार चिलाने वाले के सही एक बंदा है जो आने वाले पांच साल नहीं कि जब तक वह जिये मोदी जी ही सरकार बने रहे हैं तो देखे जनता की राए है बीजेपी ही आनी चाहिए प्रधान मंत्री के पतपर अगर देखा दिखाए बदागते फिराल दब तक वित निग Adaptory पर सब्सक्राइब कब और समय थे